नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Point पर। दोस्तों, आज की क्लास हमारी होने वाली है कृषि पर्यवेक्षक की, जिसमें हम कृषि विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में आज की क्लास में हम चर्चा करने वाले हैं। तो जो भाई Agriculture Supervisor की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज की क्लास में सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से गेहूं की दो जीन बोनी किस्म है, यानी कि गेहूं की ऐसी कौन सी किस्म है जो दो जीन बोनी किस्मों में आती है। पहला क्वेश्चन, इसका पहला ऑप्शन है सोनालिका, दूसरी है सुजाता, तीसरी है लोक फर्स्ट और चौथी है हमारी डब्ल्यू एच एक सौ सैंतालीस। तो ऐसी कौन सी किस्म है जो दो जीन बोनी किस्म है गेहूं की? वैसे तो ये सभी किस्में गेहूं की हैं, लेकिन इनमें से ऐसी कौन सी किस्म है जो दो जीन बोनी किस्म है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, लोक फर्स्ट जो है वो दो जीन बोनी किस्म है। इसके अलावा जो सोनालिका है, सोनालिका एक जीन बोनी किस्म है, और जो सुजाता है, सुजाता भी एक जीन बोनी किस्म है। इसके अलावा सुजाता, सुजाता का दूसरा नाम होता है एच आई, एच आई इकसठ सत्रह के नाम से भी इसको जाना जाता है। किसको? सुजाता को। सुजाता को एच आई इकसठ सत्रह के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हमारी है डब्ल्यू एच एक सौ सैंतालीस। डब्ल्यू एच एक सौ सैंतालीस जो अन्य किस्मों में आती है वो गेहूं की किस्म है, जो चपाती बनाने के लिए सर्वोत्तम होती है। चपाती बनाने हेतु डब्ल्यू एच किस एक सौ सैंतालीस जो किस्म है गेहूं की वो सर्वोत्तम मानी जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दल दलहनी फसलों में एन पी के का अनुपात होता है। ऑप्शन नंबर एक है चार अनुपात दो अनुपात एक, ऑप्शन नंबर दो है दो अनुपात दो अनुपात एक, ऑप्शन नंबर तीन है एक अनुपात दो अनुपात एक और ऑप्शन नंबर चार हमारा तीन अनुपात दो अनुपात एक। तो जो दलहनी फसल होती हैं, दलहनी फसलों में एन पी के का जो अनुपात होता है वो होता है एक अनुपात एक दो अनुपात एक, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और जो चार अनुपात दो अनुपात एक जो अनुपात होता है वो होता है अनाज वाली जो फसलें होती हैं, अनाज वाली फसलों में एन पी के का जो अनुपात होता है वो होता है चार अनुपात दो अनुपात एक, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इसका अनाज वाली फसलों का अनुपात होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, आर एस टेन किसकी किस्म है, यानी कि जो आर एस टेन है वो किस्म किसकी है। पहला ऑप्शन है जौ, दूसरा ऑप्शन है चना, तीसरा ऑप्शन है गेहूं और चौथा ऑप्शन हमारा चौथा ऑप्शन है जीरा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आर एस टेन चने, चने की किस्म है आर एस टेन। और जो जो है जो कि आर एस सिक्स होती है। जो की जो किस्म होती है वो होती है आर एस सिक्स। उसके बाद में जो गेहूँ होता है, गेहूँ की आर एस के क्रम में कोई वैरायटी अभी तक आई है नहीं। नेक्स्ट है जीरा। जीरा की आर एस फर्स्ट होती है, जीरा की आर एस फर्स्ट वेराइटी होती है। तो ये कन्फ्यूजन करने वाले क्वेश्चन होते हैं, तो इनको इनमें से क्वेश्चन अधिकतर आते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो की किस्म आर डी तीन सौ सत्तासी का दूसरा नाम है। जो कि एक किस्म है आर डी तीन सौ सत्तासी, जिसका दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन नंबर एक है राजकिरण, दूसरा है किरण, तीसरा ऑप्शन है अर्का किरण और चौथा ऑप्शन है करण तारा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है वो होता है राजकिरण। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर होगा। राजकिरण जो होती है वो आर डी तीन सौ सत्तासी का दूसरा नाम है, जो किसकी किस्म है? जो की किस्में है। और जो किरण, किरण जो किस्म होती है वो किस किस की है? मक्का, एक तो मक्का और एक अलसी। अलसी और मक्का की किस्म होती है किरण, ये दोनों की किस्म होती है किरण। नेक्स्ट है अर्का किरण। अर्का किरण अमरूद की किस्म होती है, अमरूद, अमरूद की किस्म है अर्का किरण। और करण तारा, करण तारा जो है वो तारा मीरा की है, तारा मीरा की किस्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान I double R I कहाँ स्थित है? पूसा नई दिल्ली, करनाल हरियाणा, कटक उड़ीसा और मनीला फिलीपींस। तो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान की बात कर रहा है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो चावल अनुसंधान संस्थान है वो है मनीला फिलीपींस। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। मनीला फिलीपींस में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान I double R I स्थित है। इसके अलावा पूसा नई दिल्ली, पूसा नई दिल्ली अंतर्गत I A R I Indian agriculture research institute स्थित है। और करनाल हरियाणा, करनाल हरियाणा के अंतर्गत N D R I national dairy research institute स्थित है। और ऑप्शन नंबर तीन हमारा कटक उड़ीसा, कटक उड़ीसा के अंतर्गत जो है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जिसे हम बोलते हैं C double R I, C double R I कहाँ स्थित है? कटक उड़ीसा में। नई दिल्ली में मैंने आपको बता दिया आई ए आर आई स्थित है। और जो कट करनाल हरियाणा है, करनाल हरियाणा में एन डी आर आई स्थित है, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। और ऑप्शन नंबर चार मनीला फिलीपींस में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान I double R I स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मूंग का वानस्पतिक नाम है। मूंग का वानस्पतिक नाम पूछ रहा है। ऑप्शन नंबर एक है विग्ना मूंगो, दूसरा ऑप्शन है विग्ना रेडिएटा, तीसरा ऑप्शन है विग्ना साइनेंसिस, चौथा ऑप्शन हमारा विग्ना एकोनिटिफोलिया। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो विग्ना रेडिएटा। विग्ना रेडिएटा मूंग का वानस्पतिक नाम होता है। इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन करता है क्योंकि विग्ना मूंगो, विग्ना मूंगो जो होता है वो होता है उड़द का, उड़द का वानस्पतिक नाम होता है। लेकिन मूंग मूंग शब्द आ रहा है इसलिए विद्यार्थी इस कंफ्यूजन में हो जाते हैं और इसको राइट आंसर कर देते हैं विग्ना मूंगो को। लेकिन ये ध्यान रखना, विग्ना रेडिएटा मूंग का होता है और विग्ना मूंगो उड़द का वानस्पतिक नाम होता है। इसके अलावा विग्ना साइनेंसिस जो होता है वो होता है चंवला, चंवला या इसको लोबिया भी बोलते हैं। और चौथा ऑप्शन है विग्ना एकोनिटिफोलिया। विग्ना एकोनिटिफोलिया किसका है? मोट। मोट का जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है विग्ना एकोनिटिफोलिया। दोस्तों एक क्वेश्चन के अंतर्गत मैं आपको चार क्वेश्चन कंप्लीट करा रहा हूँ, हर ऑप्शन में मैं आपको अलग अलग बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है चना आर एस जी नौ सौ दो किस्म का अन्य नाम क्या है? यानी कि ये चने की किस्म है आर एस जी नौ सौ दो, जिसका दूसरा नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर एक है आशा, दूसरा है अरुणा, तीसरा ऑप्शन है आभा और चौथा ऑप्शन है अपर्णा। चारों ही किस्में चने की किस्में हैं। इनमें से आर एस जी नौ सौ दो, नौ सौ दो जो किस्म है उसका दूसरा नाम इनमें से कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, अरुणा जो है, अरुणा आर एस जी नौ सौ दो का दूसरा नाम होता है। इसके अलावा आशा, ऑप्शन नंबर एक है आशा, उसका होता है आर एस जी नौ सौ पैंतालीस, आर एस जी नौ सौ पैंतालीस इसका दूसरा नाम होता है। इसके अलावा आभा, आभा का होता है, आभा का आर एस जी नौ सौ तिहत्तर होता है। और जो लास्ट हमारी किस्म बची अपर्णा, अपर्णा का दूसरा नाम होता है आर एस जी नौ सौ इक्यानवे। इन इन क्वेश्चंस को भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा तिल का फाइलोडी रोग का रोग कारक है। जो तिल का जो हमारा फाइलोडी रोग होता है उसका जो रोग कारक है वो कौन सा है? ऑप्शन नंबर एक है कवक, दूसरा है जीवाणु, तीसरा है विषाणु या वायरस और चौथा ऑप्शन होता है माइकोप्लाज्मा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, माइकोप्लाज्मा, या इसी को हम बोलते हैं फाइटोप्लाज्मा भी बोल सकते हैं। फाइटोप्लाज्मा के द्वारा भी तिल का फाइलोडी रोग होता है। माइकोप्लाज्मा या फाइटोप्लाज्मा के द्वारा तिल का जो होता है वो फाइलोडी रोग होता है। और इसके अलावा जो वायरस होता है, वायरस से तिल का कौन सा रोग होता है? पत्ती विषाणु रोग। तिल का पत्ती विषाणु रोग वायरस के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक किलोग्राम सोयाबीन के बीजों से लगभग कितना दूध बनाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर एक है सात से आठ लीटर, ऑप्शन नंबर दो है तीन से चार लीटर, ऑप्शन नंबर तीन है ग्यारह से बारह लीटर और ऑप्शन नंबर चार है चौदह से पंद्रह लीटर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि एक किलोग्राम सोयाबीन के बीजों से हम सात से आठ लीटर दूध बना सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सात से आठ लीटर, यानी ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर होगा।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन फसल है। सोयाबीन कैसी फसल है? दलहनी फसल है, तिलहनी है, एक व दो दोनों यानी दलहनी या तिलहनी दोनों है, या इसका उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन। ऑप्शन नंबर तीन होगा, जो सोयाबीन होती है वो दलहनी भी होती है और तिलहनी भी होती है। सोयाबीन को दलहनी व तिलहनी फसल भी कहते हैं, दोनों के अंतर्गत आती है सोयाबीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरसों का वानस्पतिक नाम है। सरसों, सरसों का वानस्पतिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर एक है ब्रेसिका जुन्सिया, दूसरा है रिसिनस क्यूमिनिस, तीसरा ऑप्शन है हेलियंथस एनस, चौथा ऑप्शन है लाइनम यूसिटेटिसिमम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, ब्रेसिका जुन्सिया। सरसों का जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है ब्रेसिका जुन्सिया। और जो रेसिनस क्यूमिनस होता है, रेसिनस क्यूमिनस किसका होता है? अरंडी का। अरंडी का जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है रेसिनस क्यूमिनस। नेक्स्ट है हेलियंथस एनस। हेलियंथस एनस जो होता है वो होता है हमारा सूरजमुखी का। सूरजमुखी का जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है हेलियंथस एनस। और ऑप्शन नंबर चार है लाइनम यूसिटेटिसिमम। ये जो वानस्पतिक नाम होता है वो होता है अलसी का। लाइनम यूसिटेटिसिमम अलसी का होता है। और सरसों का मैंने बता दिया आपको ब्रेसिका जुन्सिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेथी में गुणसूत्र संख्या होती है, यानी कि मेथी है उसमें गुणसूत्र संख्या कितनी होती है? टू एन बराबर सोलह। ऑप्शन नंबर एक है टू एन बराबर सोलह, ऑप्शन नंबर दो है टू एन बराबर बाईस, ऑप्शन नंबर तीन हमारा टू एन बराबर चौदह और ऑप्शन नंबर चौथा है टू एन बराबर चौंतीस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option number first, two N बराबर सोलह। मेथी में गुणसूत्र संख्या होती है टू एन बराबर सोलह। इसके अलावा जो काबुली चना होता है, काबुली चना, काबुली चना व बरसीम, बरसीम व काबुली चने के अंतर्गत भी गुणसूत्र संख्या होती है वो टू एन बराबर सोलह होती है। और टू एन बराबर बाईस, टू एन बराबर बाईस सौंफ के अंतर्गत, जैसे टू एन बराबर बाईस जो होता है वो गुणसूत्र संख्या सौंफ, धनिया, सौंफ, धनिया और अमरूद के अंतर्गत पाई जाती है। इसके अलावा टू एन बराबर चौदह गुणसूत्र संख्या होती है वो बाजरा, जौ, मटर, देसी चना व मसूर में पाई जाती है। इनके अलावा जो टू एन बराबर चौदह है वो जौ, बाजरा, मटर, देसी चना, मसूर आदि में पाई जाती है। लास्ट ऑप्शन हमारा option number four, two N बराबर चौंतीस गुणसूत्र संख्या किसमें पाई जाती है? ये पाई जाती है सूरजमुखी में। सूरजमुखी में गुणसूत्र संख्या टू एन बराबर चौंतीस पाई जाती है। और मेथी में मैंने आपको बता दिया टू एन बराबर सोलह होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुसुम के तेल में लिनोलिक अम्ल की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक हमारा अड़तालीस परसेंट, दूसरा ऑप्शन है अट्ठावन परसेंट, तीसरा ऑप्शन है अड़सठ परसेंट और चौथा ऑप्शन है अठहत्तर परसेंट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा लिनोलिक अम्ल की मात्रा कुसुम में, कुसुम का जो तेल होता है उसमें कितने प्रतिशत पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, अठहत्तर परसेंट पाई जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बरसीम के पुष्पन हेतु कितने तापमान की आवश्यकता होती है? इसके लिए ऑप्शन नंबर एक है बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरा ऑप्शन है पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा ऑप्शन है दस से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है बरसीम के पुष्पन हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सामान्य मेथी की प्रति हेक्टेयर बीज दर होती है। ऑप्शन नंबर एक है दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ऑप्शन नंबर दो है बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ऑप्शन नंबर तीन है तीस से पैंतीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सामान्य मेथी की जो बीज दर होती है वो होती है। इसके अलावा जो दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है वो होती है कसूरी कसूरी मेथी की जो बीज दर होती है वो होती है दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।